नोमाड लैंड को मिला वेस्ट फिल्म का ओस्कर अवार्ड नोमाड लैंड नामड लैंड को वेस्ट फिल्म का ओस्कर अवार्ड मिला है साल 2020 में आई नोमाड लैंड एक अधेर उमर की महिला की कहानी है जो अपने पती की मौत के बाद खाना आपदोश की जिन्दगी जीती है वो एक वेन में रहती है अलग-अलग जगे काम करती है और अमेरिका के अलग-अलग हिस्सों में अपना बसेहरा करती है सिर्फ यही नहीं फिल्म की लीडिक ट्रेस फ्रांसेस में कडोर मंद को बेस्ट लीड रोल के लिए औसकर अवार्ड मिला है इस फिल्म की निर्देशक लोई चाव ही इस फिल्म की लेखक, एडिटर और प्रोडिूसर भी है इस आफिशल, आसकर जपिक ट्विटलर का मीजी पी वाजबत्व, दैश दे अकैडमी, आउत इकडमी, 26 एप्रिल, 2021 नोमाड लैंड के लिए महिला फिल्म निर्देशक लोई चाव को इस वर्ष आसकर फिल्म पुरसकारों में सर्वश्वेश्ट निर्देशक का पुरसकार मिला है आसकर पुरसकारों के 93 सालों के इतिहास में ये अवार्ड जीतने वाली वो दूसरी महिला है पुरसकार स्वीकार करते हुए क्लोई ने कहा मैं इस दुनिया में जहां भी जिससे भी मिली हूँ उनमें अच्छाईयां ही पाई है ये अवार्ड उनके लिए है जो अच्छा बने रहने में यकीन रखते हैं और ऐसा बने रहने का साहस जिनके पास है भले ही ये कितना भी मुश्किल क्यों ना हो ये अवार्ड आप सभी के लिए है आप मुझे प्रेड ना देते हैं